आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि व्यर्थ का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले व्यर्थ का अर्थ समझते हैं। व्यर्थ का अर्थ होता है जो बेकार हो, निष्फल हो या जो किसी काम का ना हो। तो व्यर्थ का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा उपयोगी, और उपयोगी का अर्थ होता है जो सार्थक हो या फायदेमंद हो, यानी कि जो किसी काम का हो उसे हम उपयोगी कहते हैं, और जो किसी काम का ना हो उसे हम व्यर्थ कहते हैं या अनुपयोगी भी आप कह सकते हैं। तो आइए अब हम व्यर्थ और उपयोगी को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि समय को व्यर्थ न जाने दें, या फिर आप कह सकते हैं व्यर्थ की बातों में समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, या फिर आप कह सकते हैं कि उसके सुझाव परियोजना के लिए अत्यंत उपयोगी साबित हुए, या फिर आप कह सकते हैं कि प्रस्तावित योजना के बारे में जानकारी बहुत उपयोगी थी।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।